तो अभी हम जैसे की काम कर रहे थे हैं फायर बेस पर तो यार भी लॉग इन ऑथेंटिकेसं सब जाना था सबसे पहले एक बेसिक सी चीज है नाविगेशन की यारब मैंने बतायाने था रूट्स और नाविगेशन के बाड़े मैं कैसे एक पेज से आप दूसरे पेज पर जाते हूं बहुत स्यारी चीजें फ्लर्टर में आटो रूट जेनरेटर सिंपर नाविगेशन रूट नेम न सबसे पहले मैं आपको समझा तो नेविगेशन होता गया और काम कैसे करता तो बेसिक से समझेंगे सबसे पहले देखो नेविगेशन मेरे पस पीन तरह की पेज़े हैं यह । दूसरा मेरे पास लॉग इन की पेज पीसरे मेरे पास Homepage की पेज तो मैंने अगर अपना बनाय उसके home में जाके कि home कौन सा होगा तो home में मैंने डाल दिया sign up तो आप जैसे ही हो लोगा sign up page पर चले जाओगा फिर अब क्या है चलो देखते हैं sign up page हमारा आ गया अब sign up पर क्या है कि मैंने किया सब कुछ अपना करके अपडेट कि अब क्या करा है कि login के लिए तो चलो भी अब login पर हम आ जाते हैं मैंने login का बटन प्रेस के login पर आगा है login पर क्लिक करने करे हमने अपना प्रेटेंसल जो भी हमने अपना login कर डाला फिर हम आगे home page पे इस तरह हम तीन पेज से एक पेज दूसरा पेज और तीसरा पेज तीन पेज पेज पर हमने आप में यूज करते हो आप क्लिक करते हो दूसरे पेज पर चले जाता हो एक तो नहीं कि उसी में सारी चीज़े रहती है ऐसा कुछ कुछ ऐसे है विजिस में की उसी पेज के नीचे कुछ आती है ऐसा कुछ है बट यह पेज की जो अब हम करेंगे लॉग इन का साइन अप का होम पेज का इसारी चीज़ेगा करेंगे तो उन से पहले यह जानना बहुत जरूरी है ठीक है नेक्स आते हैं तो यहां पे लिखा है in this page you have to do a single navigation to the piece- You want to open up in your app तो मैं मैं जैसे ही ख़ो लूँ तो हो में मुझे साइन अपले मिले ओ अब जैसी अब को ओम complexity जाएगा जैसी मैंने मेरा क्वी आप है whats ओस पर क्लिक किया ऊप्ष फार ना है planning चले मूव करतें मिल्किन aWeek डॉर का था नाविग Fisher जब कोडिंग करूं तो मैं आपको दिखा हूंगा नाविगेटर.push का यूज करके हम कैसे नाविगेट करते हैं इसमें कुछ चीजे के लिखी हुए जो फर लटर के डॉकमेंटरी में लिखी हुए जी देख हो जैसे तो switch to a new route, use the navigation.push method, the push method adds a route to the stack of routes managed by navigator यह basically यह कह रहा है कि जो routes होते है वो stack के दोड़ा manage के जाता, अब stack क्या होता है, stack time कैसे करता है और last में यह क्या कह रहा है, in the build method of the first route widget, update the onpress callback जो आप बनाए होगे, जैसे कि मैंने कोई button बना दिया, उसमें raised button ही मैंने बना दिया, तो raised button में वो जब आपको onpress वाले function में जाओगे, तो आपको navigation.push को यूज करना है क्योंकि जैसे वो button press हो, तो वो navigation.push करके जहां पर भी आपको भीजना हो, वहां पर लेकर चला जाओगे, stack क्या होता है, यह कह रहा है कि stack की तरह काम करता है, यह देखो, एक पहला मेरा आया, ठीक है, दूसरा उसके उपर आया, तीसरा उसके उपर आया, stack ऐसे ही काम करता ह पहला, उसके उपर तीसरा, ऐसे, अब जब back करते हो, तो क्या होता है, यह पहला रिमूब, यह रिमूब हो जाएगा, अब जैसे ही back दो होता है, यह रिमूब हो जाएगा, ठीक है, ऐसे करते हुए उड़ते चला जाएगा, stack आप अगर पढ़े होके data structure में, तो उसमें पॉप बाहर निकला, तो पुछ हुआ कुछ, फिर पॉप करने के लिए में बाहर निकलना तो एक देखो, एक back arrow खुद बखुद आ जाएगा सामने, और उससे हम back हो जाएगे, और stack का जो हमारा उपर वाला है, वो पॉप हो जाता, वो निकल जागा बाहर, एक और होता है, navigate with named roots, यह दो चीज में इस वीडियो में cover कुरा है, नेक्स वीडियो में और चीजे में cover कुरू, navigate with the named root, define the root, name, define the root by providing additional properties of the material app constructor, the initial root and the root themselves, यह होता है कि आप जब material app में define करता हो, तो आपको initial root पे होता है, उससे आपको ऐसे roots को आप ऐसे dot slash करके define करना होता है, यह मैं जब coding क आपको दिखा दूँगा, यह भी वैसे ही काम करता है, इसमें हमें navigator.push करके, फिर build context करके, उतनी चीज़े नहीं लिखनी होता है, इसमें सिधा में, जो हमारा material page होता है, जो material.ka main.ka page होता है, उसमें हम dot slash करके, हम use करते है, initial page को, ठीक है, तो यह चीज मैं आपको दुखा होता होगी आपको, यह जोगा, मैंने library में 3 library create की, login की, main dot dot की, sign up dot dot की, ठीक है, आप यहां पर right click करोगे, right click करने के वार आपको new पर जाना, new पर जाओगे, यहां पर dart file, dart file पर click करके, अब create कर लो, जैसे मुझे login का create करना है, तो जी यह login, ठीक है, यह login होगी है, log in, मुझे login है, create करना है, मैं login पर करूँगा, enter, test कर दूँगा, login का create हो जागा, ठीक है, तो मैंने main dot dot में किया गया, basically, मैंने सब कुछ remove कर दिया, मैंने सब कुछ हड़ा दिया, यहां से मैंने किया गया, simple साथ लेखना, इतनी छोटी सी code है, मैंने लिखा है, class main app extends stateless override widgets, return material app, इलता तक आप जानती हो, मैंने किया, debug, source check, false, debug वाला मैंने हटा दिया, उसके मैंने क्या home, home में मुझे material app use कर सकता था, scaffold use कर सकता था, बहुत सारी चीजों को मैं use कर सकता था, sorry material app तो मैंने use कर रखा है, लोगिन में बनाया, लोगिन मेरा इदर आयागा कैसा है, तो मैंने import कर रहा, import login dot dot, मैंने इस page को main dot dot में import कर एक बार अब ध्यान रखना, कि main dot dot में अगर आप use करोगे, कोई बीचितों से आप import कर रहा है, at least किसी में भी, अगर मैं यहाँ पर sign up dot dot को use कर रहा है, तो मैंने sign up dot dot को import किया है, तो इन चीजों पर ध्यान दोगे, तो मैंने login को कर रहा, तो यह क्या कर रहा है, यह home page इस class को call कर रहा है, तो यह home page जैस अमरा login पर इस भुल जाता है, अजया मैं इसे side में कर लाता हूं, बजाना यार font सही है यह नहीं है, मैंने इतना बड़ा कर दिया है, अब लोगों को दिख रहा है यह नहीं दिख रहा है, चलो ठीक है, so font मैंने बढ़ा दिया, अब मैंने login dot dot में किया गया, simple सा stateful visit use क्या है create कर लेना stateful visit, class login stateful visit, यह नहीं एक बड़ा करना खुछ से, अब समझ जो कि stateful visit क्या से करते हैं, उसकी state क्या से create करते हैं, इसमें बहुत प्रॉब्लम आती starting days में कि यार यह stateful कैसा काम करता है, stateless तो बना लोगों, वो तो ज्यादा है निक override करो बन जाता है, but stateful में state create करने होते हैं, ठीक है, तो यह दो, पिछले कुछ वीडियो में हमने state पर भी काम किया रहा है, state change करते हैं, एक चीज का, तो वो सारी चीज़े भी हाँ काम करते है, stateful visit में, उन्हें आप खुद से करोगे, फिर आप समझ जोगे, यह दो, login stateful log, यह मैं अपने हिसाब से कर बता द बीट करना होता है, login state का, और login state को हमने यहाँ पर define करा, उसके बार मैंने क्या किया कि गुई जो state का मैंने class define कर दिया, मैना इमआल पासवर्ट डाला चो कि मैं भी करने वाला था उसमें, जो आईगी हमारी अपल वीड़ी वीडियो, तो यार उसकी इसकी प्लटर और पार्गस वाली तो उस वीडियो में आएगा तो चलो ठीक है वो ठीक है उसके ओवराइड करने का यह सारी चीज़े इस चीज़े इसके अंदर डिफाइन होते हैं फिर आप करना क्या ओवराइड करना है फिर करना विजिट्स बेल्ड यह तो मैंने एक एड़ किया उसमें मैंने चाहिए लिए डाला क्रियेट एन एकाउंट यह देख सकते हो आप क्रियेट एन एकाउंट रिज बटन में है अब आया ओन पेस का काम मैंने जो भी आपको बताया था नाविगेटर डॉट ऑफ कंटक्स डॉट पुस नाविएटर नीचे से दो पर की तरफ आड़ाई नीचे से बीट और टेकर रॉट में डिफाया तो मैंने एक बिलिडर कॉंटैक्स इन पे चले जाओ अब मैंने वापस आगा अब वह कैसे हुआ यह देखो बिल्कुल वैसे ही जैसे मैंने login page का create किया था वैसे ही मैंने यहां भी create कर ले यह विजिट में अब चड़िया मैंने submit पर खुलिक यह बाद निकल गया हटी का वह तो यह वैसे ही काम कर रहा है और यह जो आ रहा है यह दो बैक का बटन आड़ा यह भी वहीं लेगा तो यह वहीं काम होई कर रहा है यह material पर आपके नहीं भी डालोगा तब भी काम कर जाएगा रहा है वी र हो रहा हो रहा है ख्रके के यह तो होगे हमारा ड्याव डाट कुस का जो मैंने मेन अब नेम सब्सक्राइब यह सबसक्षों कआ है ऑकγαसे करते स्लाइस को साइन अप से अधिक है इसे से डिफाइन करते हैं पता नहीं है यार कोई डिफ्रेंस नहीं है वही सेम चीजे है यहां पर बस मैंने यहां पर कुछ नहीं था मैंने एक रूट डिफाइन कर दिया मेरा मैंने ूजह मिद्ara मोला कर दिया दों यूज पे हमारे लॉग इन पेज और यहां पर जो मैंने बेल करा तो उसके जगह बेन दी तो बट्ब कि यूज खरना और मुझे स्वाइन करना है हमारा है यह स्ट्रिंग जाएगा हमारा है क्वारा से साइन एक को एठ दो उया नहीं है यह नाro इंदר ना करने चलीन शुट्क यह द्ह CH अ अ मतिंग जय फे सब्सक्राइबें नहीं काम कॉछिस है थो में थोड़ी सी चेंजिस की हैं बस यहां पे रूट साइट के हैं एक और आता है यार रूट जनेरेटर वह मैं अगली वीडियो में लेख के हमाँ ठीक है तो थैंक यू धन्यवाद इस वीडियो के लिए और यार मैं विंडो पर वापस जा गया है क्योंकि लेनेक्स में यार क्या कुम खिस्मत कहीं रहा है छोड़ो रहा हैं तो चलो धन्यवाद